गुड मॉर्निंग ट्वेल्थ क्लास, कैसे हो बच्चों आप लोग? आई होप कि आप रोज़ की तरह बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है आपका एविडेंस ऑफ कनेक्टिव लिंक्स, यानी कि संयोजी कड़ियों के प्रमाण, ठीक है ना। संयोजी कड़ियों के प्रमाण मतलब क्या हुआ कि कुछ ऐसे भी जीव पाए जाते हैं जिनमें दोनों संघों के लक्षण पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे आपने पूरा वर्गीकरण पढ़ा है ना, प्रोटोजोआ, ठीक है, फिर उसके बाद क्या होता है पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, ऐसे कैसे करके अनेक कॉर्डेटा तक के आपने क्या पढ़ रखे हैं, जो वर्ग होते हैं या संघ होते हैं वो पढ़े। तो उन दोनों वर्गों या संघों के बीच जो बीच की जो कड़ियाँ होती हैं वो संयोजक कड़ियाँ कहती हैं। मतलब कि एक ऐसा जीव जिसमें दोनों वर्गों के या संघों के करेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं, तो उससे हमें क्या पता चलेगा कि इन दोनों के बीच के अगर ये पाए जा रहे हैं तो शायद इस जीव से अगले जीव का क्या हुआ होगा, विकास हुआ होगा। क्योंकि हमारा चैप्टर क्या चल रहा है, जैव विकास। तो जैव विकास में हम देख रहे हैं कि कैसे जीवों का विकास एक कोशिकीय जीवों से बहुकोशिकीयों की ओर हो रहा है। तो यानी कि पहले वो सरल जीव रहे होंगे, धीरे धीरे उनमें विभिन्नताएं या परिवर्तन आए और वो क्या हो गए, आगे को डेवलप्ड होते चले गए। तो पहला इसमें आता है आपका वायरस या सजीव और निर्जीव जगत के बीच की संयोजी कड़ी, ठीक है। ये तो आप पहले से भी पढ़ते आ रहे हैं। तो वायरस क्या हो गया कि अगर इसमें हम क्या करेंगे, इनको जीवित कोशिकाओं में डाल देंगे तो ये क्या करते हैं, डिजीज़ कॉज करते हैं। अगर हम इसको क्या कर दें, पाउडर के रूप में एक टाइट एयर टाइट डब्बे में रख दें तो ये क्या करता है, निर्जीव के लक्षण शो करता है। तो इसलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, ये सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है, ठीक है। दूसरा है हमारा युगलिना, ठीक है। युगलिना क्या है, यह पादप और जन जीव की, मतलब एक पादप है एक जंतु है, तो उन दोनों के बीच की कड़ी है। क्योंकि इसमें क्या होता है, पर्णहरित पाया जाता है, यानी कि क्लोरोफिल पाया जाता है, ये प्रकाश संश्लेषण कर सकता है। लेकिन अगर क्या है, क्लाउडी डे है या बारिश हो रही है तो उस वक्त ये क्या करता है, इसमें जंतुओं की तरह करेक्टर यानी कि जीव की तरह ये भोजन कर सकता है। तो इसलिए इसमें दोनों ही करेक्टर पाए जा रहे हैं। तो ये क्या हो गया आपके पादप और जंतु के बीच की कड़ी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पेरिपेटस, ठीक। इसमें क्या है कि ये एनिलीडा और आर्थ्रोपोडा, ठीक है। एनिलीडा में क्या हुआ, खंडी भवन पाया जाता है, जबकि आर्थ्रोपोडा का मुख्य लक्षण क्या है कि संधियुक्त उपांग होते हैं। तो इसमें क्या है, एनिलीडा की तरह तो खंडी भवन पाया जाता है, सेगमेंटेड पाए जाते हैं इस तरीके से। और जो आर्थ्रोपोड्स है उसकी तरह क्या पाए जाते हैं, संधियुक्त पाँव पाए जाते हैं, मतलब जु, जु, जुड़े हुए पैर पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका पेरीपेटस। तो इससे पता चलता है कि जो एनिलीडा थे उन उनसे ही क्या हुआ है, आर्थ्रोपोडा जो संघ है, अगले जो जीव जंतु हैं उनकी क्या हुई है, डेवलपमेंट हुई। फिर आपका नियोप्लाना, इससे क्या कहते हैं, एनिलिडा और मोलस्का के बीच की कड़ी माना जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें एनिलिडा के समान खंडी भवन पाया जाता है और टोकोफोर लार्वा अवस्था पाई जाती है, ठीक है, और जबकि मोलस्क के समान मेंटल कवच और चपटा मांसल पैर पाया जाता है, ठीक। तो इसमें भी क्या हो रहा है कि एनिलिडा और मोलस्कस की क्या है करेक्टरिस्टिक्स पाए जा रहे हैं। तो इससे भी ये पता चलता है कि एनिलिडा से ऊपर हमने क्या कहा, आर्थ्रोपोडा क्या हुआ होगा, और यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि एनिलिडा और मोलस्का के बीच की कड़ी है, ठीक है। फिर है आपका आर्कियोप्टेरिस, ठीक है, आपने टेंथ में भी पढ़ा है, आर्कियोप्टेरिस का चित्र भी दिया हुआ है नीचे। तो इसमें रेप्टिलिया यानी कि सरीसृप और पक्षी वर्ग के बीच की कड़ी है, ठीक है। ये क्या है, एक मृत जीवाश्म है, वर्तमान में नहीं पाए जाते हैं, लेकिन जब ये खुदाई में मिले थे जीवाश्म में <clears throat> जीवाश्म मिला था, तो इसमें क्या थे, जिसके जो दांत थे, जबड़े थे, उसमें क्या थे, दांत पाए जाते थे, और प्रत्येक जो अंगुली है उसमें नखर पाए जाते थे, ठीक है, चिड़ियाओं की तरह। और पुच्छ कशेरुक सहित क्या थे, एक सरीसृप वर्ग के लक्षण थे, जबकि पंखों का पाया जाना किसका लक्षण है, पक्षी वर्ग का लक्षण है, ठीक है। पेड़ों पर बढ़ने के लिए अंगूठे की उपस्थिति तथा फ्रेकुला अस्थि का पाया जाना भी पक्षी वर्ग का लक्षण है। तो आर्कियोप्टेरिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आर्कियोप्टेरिस क्या है कि सरीसृप और पक्षी वर्ग के बीच की कड़ी माना जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि सरीसृप से ही पक्षी वर्ग का क्या हुआ होगा, डेवलपमेंट हुआ होगा, ठीक है। फिर आपका प्रोटोपेटेरस, ठीक है। प्रोटोपेटेरस क्या है, ये एम्फीबिया और पीसेस वर्ग यानी कि एम्फीबिया और मत्स्य वर्ग के बीच की क्या है, कड़ी है, ठीक है। क्योंकि इसमें मछली के समान क्या हो रहे हैं, क्लोम पाए जाते हैं और सल्क पाए जाते हैं, जबकि उभयचरों के समान इसमें फेफड़े पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या क्या हो रहा है, प्रो प्रोटोपेटस में या एम्फीबिया और पीसेस यानी कि मत्स्य वर्ग के बीच की कड़ी है। मत्स्य की तरह तो इसमें क्लोम पाए जाते हैं, ठीक है, गिल्स पाए जाते हैं, और उभयचरों के समान क्या पाए जाते हैं, फेफड़े पाए जाते हैं, ठीक है। एक और है इसमें, नेक्स्ट है इसमें समुरिया, ठीक है, समुरिया, ठीक। समुरिया में क्या है, ये एम्फीबिया और सरीसृप के बीच की कड़ी है, ठीक है, किसकी, एम्फीबिया और सरीसृप के बीच की कड़ी है। फिर आपका एकेडिना, एकेडिना, ठीक है। तो ये क्या है, ये ये भी आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है, ये सरीसृप और स्तनधारी के बीच की है, ठीक है, ये सरीसृप और स्तनधारी के बीच की कड़ी है। तो ये क्या होता है, रेप्टाइल्स के समान अंडे देते हैं, ठीक है, और जबकि स्तनधारियों के समान इसमें क्या पाया जाता है, स्तन ग्रंथियाँ और रोम पाए जाते हैं, ठीक है। देता तो क्या है, अंडे देता है, बच्चे नहीं देता है, लेकिन स्तनधारियों के समान इसमें स्तन और रोम पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आपकी संयोजी कणियाँ होगी। क्या क्या है संयोजी कणियाँ, पहले हमने बात करी थी वायरस की, ठीक है, यूग्लिना, पेरिपेटस, नियोप्लाना, आर्कियोप्टेरिस, प्रोटोपेटस, समोरिया और एकेडिना, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, एक और एविडेंस है जैव विकास का, ठीक है, वो क्या है आपका अवशेषी अंगों के प्रमाण, ठीक है। क्या है वो, अवशेषी अंगों के प्रमाण, कि हमारे शरीर में क्या-क्या अवशेषी अंग पाए जाते हैं, तो वो भी क्या है, जैव विकास की क्या है, कड़ियाँ हैं, ठीक है। यानी कि उनसे भी ये पता चलता है कि जो हमारे अवशेषी अंग हैं वो हमारे पूर्वजों में रहे होंगे या निम्न जीवों में रहे होंगे, और जब उनका काम समाप्त हो गया तो वो हम में क्या है, क्या है, अवशेषी अंगों के रूप में रहते हैं, ठीक। तो क्या हो गया, प्राणियों में पाए जाने वाले अनुपयोगी अंगों को अवशेषी अंग कह, कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये हमारे जो पूर्वज हैं उनमें क्या रहे होंगे, सक्रिय रहे होंगे, लेकिन धीरे धीरे ये क्या हो गए, इनमें जब ये हमारे शरीर में आए तो इनका काम खत्म हो गया, तो ये क्या हो गया, अवशेषी अंग के रूप में रह गए, ठीक है। तो मनुष्य में क्या है, लगभग 180 अवशेषी अंग पाए जाते हैं, ठीक है, जिनमें से कुछ देखते हैं हम। पहला हमारा कृमि रूपी परिशेषिका, ठीक है। तो कृमि रूपी परिशेषिका क्या हुई कि मनुष्य में यह क्या है, अवशेषी अंग है, जबकि शाकाहारियों में क्या होता था, इसमें सेल्यूलोज का पाचन होता था, ठीक है। तो ये इसका मतलब क्या है कि शाकाहारियों से ही क्या हुआ है, मांसाहारियों का विकास हुआ है। फिर आपका निमेषक पटल, तो ये क्या हो गया कि जो आपकी आँख के किनारे पर पाई जाती है, ठीक है, <clears throat> यह मनुष्य के नेत्रों के भीतरी किनारे पर पाई जाती है, ठीक है, इसे प्लीका सेमिल्यूनेरस भी कहते हैं, ठीक है। यह मनुष्यों में तो क्या है, इसका कोई भी यूज़ नहीं है, लेकिन मेढक, पक्षी और खरा में ये क्या होते हैं, कॉर्निया को साफ करने का कार्य करती है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हमारा जो विकास है वो किससे हुआ है, एम्फीबियन या पक्षी वर्ग से ही हुआ है, धीरे धीरे डेवलप करके हुआ है, ठीक है। फिर है आपका अकल दाढ़, यह मनुष्य में तृतीय मोलर दांत हैं, जो कि प्राइमेट्स मतलब जो बंदर होते हैं, ठीक है, या चिंपैंजी होते हैं, उसमें क्या होते हैं, ये क्रियाशील होते हैं, ठीक है, और मनुष्य में क्या है, क्रियाशील नहीं है। फिर आपकी कर्ण पल्लव की पेशियाँ, ठीक है, तो कर्ण पल्लव की पेशियाँ क्या हुई, ये मनुष्य के जो बाह्य कर्ण में पेशियाँ पाई जाती हैं, ठीक है, लेकिन ये गतिशील नहीं होती हैं, ठीक है। आपका कान हिलता है? नहीं हिलता है। लेकिन अगर आप गाय भैंसों में देखेंगे तो क्या करता है, जैसे मक्खी मच्छर कुछ भी होता है तो अपने क्या करते हैं वो <clears throat> जो कान है उनको ये क्या कर देते हैं, हिला देते हैं। तो उसमें ये क्या करता है, सक्रिय भूमिका करता है। और कुत्ते में अगर आप देखेंगे तो वो क्या करता है, जहाँ को साउंड सुनता है वहाँ की ओर को अपने कान को घुमा लेता है, यानी कि ये जो <clears throat> ध्वनि आ रही है उसको कलेक्ट करने का भी क्या करता है, कार्य करता है। फिर आपका पुच्छ कशेरुका, ठीक है, मनुष्य में तो पुच्छ नहीं पाई जाती है, ठीक है, लेकिन क्या है <clears throat> ये इस मनुष्य में क्या है, अवशेषी अंग के रूप में छोटी सी पाई जाती है, ठीक है। और त्वचा पर बाल, तो स्तनधारियों के तो मुख्य लक्षण ही वही होता है कि त्वचा पर क्या होते हैं, बाल होते हैं। लेकिन हमारे मनुष्यों में क्या होते हैं, अवशेषी अंग के रूप में होते हैं, क्योंकि अन्य जो जीव होते हैं वो उनमें बाल का पाया जाना ताप नियमन करता है, ठीक है। लेकिन मनुष्य क्या है <clears throat> कि वो कपड़े पहनता है तो इसलिए उसको ताप नियमन की आवश्यकता उतनी नहीं है, ठीक है। तो ये किसमें पाए जाते हैं, प्राइमेट्स या जितने भी स्तनधारी उनमें ताप नियमन का कार्य करता है, ठीक है बच्चों। तो ये क्या हो गया आपकी, एक तो संयोजी कड़ियाँ हो गई, दूसरा क्या हो गया अवशेषी अंग, जो ये आपको ये बताते हैं <clears throat> कि जैव विकास में संयोजी कड़ियाँ और अवशेषी अंग भी क्या कहते हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं जैव विकास को समझने के लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर हम हार्डी वीनबर्ग का <clears throat> law देखेंगे।